MISCELLANEOUS EXERCISE का question number one. If a and b are distinct integers, prove that a minus b is a factor of a n minus b n whenever n is a positive integer. Question में कहा है जब कभी भी n पॉजिटिव इंटीजर होगा और a और b दोनों अलग-अलग इंटीजर्स हैं, हमें प्रूव करना है a माइनस बी जो होगा वो इसका फैक्टर होगा। जैसे कि हम कह सकते हैं अगर कोई भी चीज़ किसी का फैक्टर होती है तो उसको जब हम सॉल्व करते हैं, जैसे मान लो हम कहते हैं three is a factor of eighteen, तो एटीन को जब हम सॉल्व करते हैं तो ऐसे कर सकते हैं थ्री इंटू सिक्स, तो ये थ्री एटीन की टेबल में आता है, तो थ्री इंटू के, के का मतलब है सम कांस्टेंट, कोई भी हो सकता है। तो यानी कि जब हम इसे सॉल्व करेंगे a n minus b n को, तो ए माइनस बी तो इसके मल्टीपल में आएगा ही आएगा और यहाँ पे कोई ना कोई कांस्टेंट आएगा, ठीक है, हम उसे के बोल देंगे। यानी कि हमें एक्सपेंड करना है a n minus b n को और सॉल्व करके ए माइनस बी तो उसका फैक्टर आना ही चाहिए और साथ में कोई ना कोई कांस्टेंट आएगा। अब हमें a n minus b n को एक्सपेंड करना है, तो हमारे पास है a n minus b n, हम दोनों को तो एक्सपेंड नहीं कर सकते, तो हम ए एन को लिख सकते हैं a n is equal to a minus b plus b, b से बी कैंसिल हुआ तो वापस ए ही आने वाला है ना, तो इसलिए हम इसको लिख सकते हैं a minus b plus b की पावर एन। तो ए माइनस बी को ए मान लेंगे और बी को बी मान लेंगे, तो ए प्लस बी की पावर एन यहाँ से हम बायनोमियल को एक्सपेंड कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि जब हम इसको एक्सपेंड करेंगे तो ए और बी दोनों आएंगे, तभी हमारे पास a n minus b n आएगा। ऐसे ही हम बी के लिए भी कर सकते हैं, a minus b plus b की पावर एन, लेकिन ये थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, हमें सम इजीली सॉल्व करना है तो हम इसकी ही हेल्प से सॉल्व करते हैं a minus b plus b की पावर एन की हेल्प से। तो स्टार्ट करते हैं। A n is equal to a को लिख सकते हैं a minus b plus b की पावर एन, और फॉर्मूला होता है हमारा एन सी ज़ीरो ए की पावर एन बी की power zero, n C one a की power n minus one b की power one plus so on n C n a की पावर ज़ीरो बी की पावर एन। ओके, तो अब हम इसको ये फार्मूला लगाकर यहाँ पर एक्सपेंड कर देंगे।
Here a is equal to a minus b, b is equal to b and n is equal to n. तो इसे हमने यहाँ पर देखो एक्सपेंड किया, कैसे, एन सी ज़ीरो, ए की जगह पर ए माइनस बी और बी तो बी ही है, है ना, ए की जगह पर ए माइनस बी इसमें लिखना है। तो ए की पावर एन, ए की पावर एन माइनस, सबसे पहले N C zero, N C one, N C two, और जो सेकंड टू लास्ट टर्म है वो भी हम लिखेंगे, ये लास्ट और ये सेकंड लास्ट। सेकंड लास्ट कैसे लिखेंगे, जो लास्ट टर्म है उनकी पावर से एक पावर कम। देखो N C N minus one, यहाँ पे एन है, यहाँ पे एन माइनस वन, यहाँ पे ए माइनस बी की पावर वन, तो जीरो से एक कम कितना हो गया वन, और बी की power n minus one, N है यहाँ पर तो एन में से एक कम कर दो, है ना। ये सेकंड लास्ट टर्म है और ये लास्ट टर्म है, ए की जगह पर ए माइनस बी है, ओके। फिर ए की पावर एन, ए की power n minus one, n minus two, और यहाँ पर वन, यहाँ पर ज़ीरो। फिर बी की पावर ज़ीरो, बी की पावर वन, बी की पावर टू, यहाँ पर बी की पावर एन माइनस वन और यहाँ पर एन, ओके। लास्ट की टू टर्म भी हमने लिख ली है जो कि है N C N minus one. अगर इससे पहले वाली टर्म लिखेंगे तो एन माइनस वन आ जाएगा, ए की पावर वन और बी की पावर होगी एन माइनस वन, जो यहाँ पर है वही यहाँ पर आएगी, ओके। फिर लास्ट टर्म आएगी N C N, A minus B की पावर ज़ीरो और बी की पावर एन। अब लेफ्ट हैंड साइड में इसको हम लिख सकते हैं, जो ये लेफ्ट हैंड साइड है इसको हम ए की पावर एन लिख देंगे। अगले पेज पर चलते हैं, ए की पावर एन इसको हम लिख सकते हैं। अब इसको सॉल्व करते हैं, देखो एन सी ज़ीरो होता है one, N C N is equal to one and ये सब हम आ, कर चुके हैं क्या कि N C zero, N C zero होता है वन, एन सी एन होता है वन और एन सी वन होता है एन, ओके। तो N C two, N C two को हम यदि सॉल्व करें, N factorial divided by two factorial and N minus two factorial, लेकिन इसे सॉल्व करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखो आ, इसको सॉल्व करके भी टर्म्स ला सकते हैं, बट हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें एंड में कांस्टेंट चाहिए कि हमारा आंसर ए माइनस बी आए और साथ में कांस्टेंट आए। कांस्टेंट चाहे एन की फॉर्म में हो या एन सी टू की फॉर्म में हो, ओके। तो हम इसे सिंपली ही रहने देते हैं। तो N C zero, N C zero one होगा, फिर आ जाएगा ए माइनस बी की पावर एन और बी की पावर ज़ीरो is zero, ठीक है। ये रही इसकी, ये फर्स्ट टर्म सॉल्व हुई हमारी, ओके। उसके बाद सेकंड टर्म, सेकंड टर्म में क्या है, N C one is N ही होता है और एन, इसको एन सी वन ही रहने देते हैं। ए माइनस बी की पावर एन माइनस वन और बी, ओके, ये आ जाएगी हमारी सेकेंड टर्म। ये देखो ये सेकेंड टर्म आ गई। फिर N C two third term, okay, A minus B की power N minus two B का स्क्वायर, फिर plus and so on. Last की term N C N minus one A की ए माइनस बी, बी की power N minus one, A minus B, हाँ ये लास्ट की है ना, सेकंड लास्ट है, ओके, यहाँ पे डॉट लगाना भूल गई। ये सेकंड लास्ट की हमारी टर्म है और यहाँ पर जो सेकंड लास्ट की थी देखो इसमें यहाँ पर N C N, N C N is one और ए माइनस बी की पावर ज़ीरो भी होता है वन, ओके। तो यहाँ पर देखो N C N is one और B A by A, A minus B की पावर ज़ीरो is one, तो ये हो गया बी एन और ये वन वन, ठीक है। अब देखो लास्ट में बी की पावर एन आ रहा है और लेफ्ट हैंड साइड में हमें चाहिए बी एन, बी की पावर एन। तो इसको देखो बी की power N into one into one, ये बी की पावर एन ही रहेगा, इसको हम लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट कर देंगे तो यहाँ पर प्लस का है तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का। तो ये टर्म आपकी पूरी की पूरी यहाँ से ख़त्म हो चुकी है। इस टर्म को हम उठाकर लेफ्ट हैंड साइड में ले आए हैं, ओके। तो ये ही बी एन उठाकर हम लेफ्ट हैंड साइड में ले जाएंगे तो आएगा ए की पावर एन माइनस बी की पावर एन। अब बचेगा यहाँ पर ए माइनस बी की power N plus N C one, A minus B की power N minus one B plus N C two, A minus B की power N minus two B square so on N C N minus one A minus B, B की पावर एन माइनस वन। ये यहाँ तक हुआ, ओके, ये वाली टर्म यहाँ तक, क्योंकि इस टर्म को उठाकर हम इस तरफ ले आए हैं, ओके। अब ये लास्ट टर्म बन जाएगी, अब ये बन गई लास्ट टर्म, क्योंकि इस लास्ट टर्म को उठाकर हम लेफ्ट हैंड साइड में ले गए। अब हमें चाहिए था कि A N minus B N, इसको सॉल्व करके राइट में आना चाहिए ए माइनस बी, इसको सॉल्व करके राइट में ए माइनस बी चाहिए। तो इन सब में से ए माइनस बी को कॉमन ले सकते हैं, तो ए माइनस बी को यहाँ पर कॉमन ले लिया, ओके। तो यहाँ पर सब में से, यहाँ पर इन सब में से एक बार ए माइनस बी माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा सब में से एक पावर, ए माइनस बी की एक पावर सब में से माइनस हो जाएगी, ओके। तो ए माइनस बी की पावर ये हो गई, इसमें से कॉमन लिया, ओके, तो ये हो गई N minus one plus next term में से इसमें से कॉमन लिया है ना, ए माइनस बी की पावर, तो ये हो गई एन माइनस टू, एक कम हो जाएगी तो एन माइनस टू। फिर नेक्स्ट में से इसमें से कॉमन लिया तो ये एन माइनस टू है तो यहाँ पर हो जाएगी एन माइनस थ्री। लास्ट में एक ही बार है, है ना, लास्ट वाली में एक ही बार है, तो जो हमने कॉमन ले लिया वो बाहर आ गई और जो बचा हुआ है वो यहाँ पे लिख दिया C N C N minus one B की power N minus one. Okay, अब इस पूरे को हम कांस्टेंट लिख सकते हैं, तो हमारा आंसर क्या आएगा, और इस पूरे को देखो, इस पूरे को हम कांस्टेंट लिख देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा A N minus B N is equal to A minus B K, है ना। और यही हमें प्रूव करना था, where K is this term, hence proved. Okay.